दोस्तों, कुछ महीने पहले npci ने upi lite wallet feature को अनाउंस किया था और अब जो है यह फीचर bhim एप्लीकेशन के अंदर लाइव हो चुकी है और bhim एप्लीकेशन में आप upi lite wallet को एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन जब यह फीचर आने वाला था तो तरह-तरह की बातें सामने आई थी, जिसमें एक बात ये भी था कि ये बिना इंटरनेट के भी काम करेगा और बिना इंटरनेट के आप किसी को भी पैसे भेज सकते हैं। लेकिन कुछ बातें ऐसी आई थी कि जैसे ही वो इंटरनेट ऑन करेगा तभी उसके बैंक में घुसेगा, अगर यहाँ से आपने पैसा भेज दिया है तो। तो बहुत सारे यूजर्स हमारे वीडियो पे कमेंट कर रहे थे कि आखिर upi lite wallet offline work करता है या फिर नहीं, मतलब बिना इंटरनेट के। तो यह एक जांच का विषय है और जांच करके देख लेते हैं कि bhim UPI lite जो है अभी ये काम करता है या फिर नहीं बिना इंटरनेट कनेक्शन के। तो चलिए देख लेते हैं। बाकी एप्लीकेशन में अभी नहीं आई है, लेकिन फोन पे, गूगल पे, पेटीएम जैसे सभी यूपीआई ऐप में ये फीचर आपको बहुत जल्द ही देखने को मिलेंगे। तो चलिए bhim एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और देख लेते हैं कि क्या यह काम करता है। तो सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप इंटरनेट कनेक्शन बंद करके bhim एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहली बात कि इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो bhim एप्लीकेशन आपका ओपन नहीं होगा, ये आपको पता होगा। तो यहाँ से मुझे नहीं लगता है कि बिना इंटरनेट के आप पैसे भेज सकते हैं, लेकिन फिर भी चूंकि विषय जांच का है तो चलिए आगे जांच करते हैं पैसा भेजकर। तो यहाँ पर हमने upi lite wallet को एक्टिवेट कर लिया है और कुछ पैसे भी ऐड कर लिए हैं टेस्ट करने के लिए। आपको बता दें कि आप कभी भी upi lite को डिसेबल भी कर सकते हैं, पैसा आपके उसी खाता में आ जाएगा वापस जिस खाते से आपने ऐड किया था, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। upi lite wallet activate कर लिए हैं आपने तो आप जो है डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। पूरी डिटेल्स में वीडियो हमने चैनल पर डाल रखी है, एक बार विजिट कर लीजिए या फिर सर्च करिएगा तो हमारा ही वीडियो आपको मिलेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो upi lite wallet जो है यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है, अस्सी रुपए यहाँ पर ओवरऑल ऐड किए जा चुके हैं। और यहाँ पर चलिए अब हम पैसे भेज कर देखते हैं। अब पैसे भेजना सेंड मनी, अगर यूपीआई आईडी देना है तो फिर ये तो ऑनलाइन ही सर्च करेगा ना कि यूपीआई आईडी किसके नाम से है, तो मैं ना सीधे यहाँ पर स्कैन करूंगा। जी हाँ, क्योंकि स्कैन करना जो है यहाँ पर लाइव स्कैन होती है, जो भी टेक्स्ट होती है वो सामने आ जाती है। लेकिन यहाँ पर मुझे नहीं लगता है कि वर्क करेगा, लेकिन आप लोगों के चूंकि कमेंट्स आए थे तो मैं यहाँ पर चेक कर रहा हूँ। चूंकि जो है ऑफलाइन जिस तरीके से वन टू थ्री पे के जरिए आप पैसे भेज पाते हैं। तो यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन हमने बंद कर दिया है, एप्लीकेशन में हम लॉगिन है, स्कैन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर सारे परमिशंस इसे प्रोवाइड कराने के बाद चलिए एक क्यूआर कोड को स्कैन करते हैं। तो मेरे पास है भारत पे का ये क्यूआर कोड और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर नो कनेक्ट नेटवर्क कनेक्टिविटी, ये देखिए अब यहाँ पर ये स्कैन ही नहीं हो रहा है, मतलब साफ हो चुका है कि बिना इंटरनेट कनेक्शन के ये तो यूपीआई आईडी तो छोड़ दीजिए, क्यूआर को भी स्कैन नहीं कर पाएगा। यानी कि कुल मिलाकर बात ये हो गई कि बिना इंटरनेट कनेक्शन के upi lite wallet जो है वो काम नहीं करता है। जिन लोगों को पता नहीं कि upi lite wallet होता क्या है, तो आपको बता दें कि npci ने ये फीचर इसलिए लॉन्च किया है कि दो सौ रुपये से नीचे के जो भी ट्रांजेक्शन है ना वो आप बार-बार अपने बैंक से नहीं देंगे, आपको upi lite wallet से दे देना है। और दो सौ से नीचे का सौ पचास, डेढ़ सौ, एक सौ अस्सी ये सब पेमेंट करने के लिए आपको बार-बार UPI पिन डालना नहीं पड़ता है, सीधा आपके upi lite wallet में पैसा होता है, उसी से आप ट्रांजेक्शन्स कर लेते हो, UPI पिन देने की जरूरत नहीं पड़ती है। और इन सुविधाओं के लिए, छोटे-मोटे ट्रांजेक्शन्स के लिए, ताकि बैंक में ट्रांजेक्शन्स काउंट भी ना हो, तो इसलिए इस सब से बचने के लिए जो है ये फीचर लाया गया है। 200 से ज़्यादा किसी को भेज ही नहीं सकते हैं और वॉलेट में 2000 से ज़्यादा ऐड होगा भी नहीं। और ये चूंकि वो ऑफलाइन वर्क करता नहीं है और इसमें UPI पिन लगती नहीं है, तो फिर मुझे लगता है कि यहाँ पर कहीं से भी ये फीचर उतना फ़ायदेमंद नहीं है जितना हमें उम्मीद था। तो आपका क्या कहना है इस पर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, upi lite को आप इस्तेमाल करते हैं या फिर नहीं, ये भी बताएंगे कमेंट सेक्शन में। ये थी bhim एप्लीकेशन के अंदर upi lite wallet के ऑफलाइन वर्क करने को लेकर वीडियो। उम्मीद है कि पसंद आई होगी वीडियो, भले ही फीचर मिले ना मिले, भले ही ये फीचर काम किया ना किया, वीडियो तो जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में। और हाँ, अगर कोई सवाल है अब भी तो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। हर कमेंट को हम पढ़ते हैं और रिप्लाई भी करते हैं। दीजिए इजाज़त, thank you.